नमस्कार साथियों, आप लोग अगर पहले से जुड़े हुए हैं तो आप सभी को मालूम होगा कि ये जो क्लासें आपकी ली जा रही हैं ये आपकी UPSC और आपकी स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और आप लोगों ने देखा होगा अभी तक हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास भी कवर कर चुके हैं, उसके बाद मध्यकालीन भारत का इतिहास भी कवर किया हुआ है, फिर आधुनिक भारत का इतिहास भी हम लोगों ने कवर किया हुआ है और एक एक क्लास को हम लोगों ने बहुत विस्तार से बात की हुई है। तो अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर उसमें आप देखिए इतिहास से क्वेश्चंस आते हैं तो ज़रूर आप लोग इन क्लासों को देखिएगा। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है और जिसका नाम क्या रख दिया गया है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो इसमें सभी आप देखिए चैप्टर बाय चैप्टर आपको क्लासें मिल जाएंगी। अब हमें बात करनी है भौतिक भूगोल के बारे में। भूगोल में हम लोग सबसे पहले भौतिक भूगोल के बारे में पढ़ते हैं और इसमें पिछली क्लास में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है इस सब पर बात कर चुके थे। और आज हम लोग बात करेंगे ब्रह्मांड के बारे में, अंतरिक्ष के बारे में, Universe के बारे में। ठीक है, एक ओवरव्यू ले लेते हैं और आप देखेंगे कि थोड़ा विस्तार से देख लेते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक ज़रूर पढ़िएगा और उनकी पीडीएफ आपकी टेलीग्राम पर डाल दी गई है, सभी NCERT कक्षा छठवीं से लेकर बारहवीं तक की, तो वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। हमारी पृथ्वी के ऊपर जो आकाश आप लोग देखते हैं ना, वही अंतरिक्ष कहलाता है। क्या कहलाता है? अंतरिक्ष कहलाता है। और आपने देखा होगा, देखिए ये आप लोगों को दिख भी रहा होगा। और ये आप देखिए अर्थ है, पृथ्वी है, इससे ऊपर आप लोग देखिए, इसी को क्या कहते हैं, अंतरिक्ष कह देते हैं आप लोग। और एक बात और आप देख लीजिए इस पृथ्वी को, ये है हमारी प्यारी पृथ्वी और इसमें आप देखिए हमारा प्यारा भारत है, यहाँ आपको देखने को मिलेगा। और देखिए आपके पड़ोसी पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, और ये आप देखने को मिलेगा श्रीलंका, ये एशिया है पूरा। ठीक है, और ये आप लोगों को नीचे देखने को मिलेगा क्या, ये पृथ्वी पर महाद्वीप है ये। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया हो गया। और ये आपको अफ्रीका महाद्वीप देखने को मिलेगा, ये आपका यूरोप महाद्वीप है। और ये आप देखेंगे यूनाइटेड स्टेट्स, यानी कि आप देखिए उत्तरी अमेरिका है पूरा महाद्वीप, और इसे आप लोग दक्षिणी अमेरिका कह देते हैं। ठीक है, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। और नीचे आपको अंटार्कटिका देखने को मिलेगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, एक ओवरव्यू जानकारी के लिए आप लोग। ठीक है, और आपने देखा होगा कि हम लोग अंतरिक्ष एक एजेंसी भी हमारी, जो अंतरिक्ष में आप देखते हैं कि उपग्रह भेजती रहती है, जिसे आप लोग इसरो के नाम से भी जानते हैं। क्या? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के नाम से जानते हैं। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में देखने को मिलता है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और इस अंतरिक्ष का प्रारंभ और अंत अनंत है और वेदों में से नीति की संज्ञा दी गई है। नीति का तात्पर्य होता है ना कोई आदि और ना कोई अंत। और अंतरिक्ष इतना विशाल है कि इसमें सदैव अंधेरा रहता है। और अंतरिक्ष इतना विशाल है कि इसमें सदैव अंधेरा रहता है, यानी कि और इसी आकाश में अनेक तारागण ठोस द्रव और गैसीय पदार्थों से बने गोला पिंड आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जिन्हें आप लोग आकाशीय पिंड कह देते हैं। और यह आकाशीय पिंड बड़े और छोटे और कुछ गर्म और कुछ ठंडे, कुछ तेज गति वाले तो कुछ धीमी गति वाले आपको देखने को मिलेंगे। कुछ प्रकाशवान तो कुछ प्रकाशहीन, यानी कि कुछ उजाला करने वाले तो कुछ बिना उजाला करने वाले, कुछ पृथ्वी से दूर तो कुछ पृथ्वी के निकट आपको देखने को मिलेंगे। जो पिंड पृथ्वी के निकट स्थित हैं वह छोटे होते हुए भी हमें बड़े देखने को मिलेंगे। और क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो वस्तु हमारे पास होगी वो अगर छोटी भी होगी तो बड़ी दिखाई देगी, और जो दूर होगी वो बड़ी होते हुए भी हमें छोटी दिखाई देगी। अगर हम लोग आकाशीय पिंड के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि आकाशीय पिंड तारागण ठोस द्रव और गैसीय पदार्थों से बने होते हैं। जो आकाशीय पिंड होते हैं ना, तारागण, ये आप देखिए ठोस हो गया, द्रव हो गया, गैस, इन पदार्थों से बने होते हैं। आकाशीय पिंड गतिशील और निश्चित मार्ग पर घूमते रहते हैं, ये गति करते रहते हैं और इनका मार्ग जो होता है वो निश्चित होता है। अब आप सोचिए अगर निश्चित मार्ग ना हो तो आपस में टकरा जाएंगे, समझ रहे हैं आप लोग, तो इनकी गति निश्चित है। अब आप सोचिए आप रोड, रोड पर चलते हैं तो आप देखते हैं कि आप अगर एक तरफ से जा रहे होते तो आपकी साइड अलग होती है, सामने से कोई आ रहा होता तो उसकी साइड अलग होती है। इससे इसलिए होती है कि कहीं आप टकरा ना जाए, एक्सीडेंट ना हो जाए। आकाशीय पिंड आकर्षण शक्ति के कारण टिके हुए हैं, यानी कि आप देखिए एक दूसरे में आकर्षण शक्ति है, ठीक है। और सूर्य के निकट का तारा प्रोक्सिमा सेंचुरी के नाम से जानते हैं आप लोग इसे। तारों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रह उपग्रह होते हैं और यह ग्रह गतिशील जो निश्चित मार्ग पर घूमते हैं। और प्रत्येक पिंड में गुरुत्वाकर्षण शक्ति होती है। क्या होती है? गुरुत्वाकर्षण शक्ति होती है। यहाँ दो शब्दों का उल्लेख हुआ है, एक तो आप देखेंगे आकर्षण शक्ति, और आकर्षण शक्ति का मतलब होता है कि आप देखिए कि अपनी ओर एक दूसरे को एक तरह से आकर्षित करने की ताकत रहती है इसमें। जैसे हम किसी और को अपनी तरफ खींच रहे हैं, वो अपनी तरफ खींच रहा है, तो इसी तरह से आप लोग देखने को मिलेंगे। वहीं अगर हम लोग गुरुत्वाकर्षण की बात करें तो एक कणों के बीच जो कार्य करने वाला पारस्परिक आकर्षण को गुरुत्वाकर्षण और उस पर उत्पन्न उससे उत्पन्न होने वाले बल को हम लोग गुरुत्वाकर्षण बल कह देते हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और जिस बल के कारण दो वस्तुएं एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करती हैं उसे हम लोग गुरुत्वाकर्षण बल कह देते हैं, ठीक है। और जिसके कारण प्रत्येक पिंड एक दूसरे को अपने केंद्र की ओर खींचता है और इसी शक्ति का कारण प्रत्येक पिंड अपने अपने स्थान पर टिका हुआ है। अगर ऐसा ना होता तो आपस में भड़ भिड़ मिलते, ठीक है। और इस अं, इस अंतरिक्ष में जितने भी तारे हैं सब अपने गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण शून्य में लटके हुए हैं। यदि कोई तारा किसी कारण बस अपने मार्ग से भटक जाता है तो वह अन्य तारों से ठीक इसी प्रकार टकराता है जैसे सड़क पर मोटर या साइकिल आदि। और अंतरिक्ष में तारों के बीच भिड़ंत होती रहती है। और आप देखते हैं जिस तरह से रोड पर भी होती रहती है, जब आप लोग साइड अलग चलते हैं या आप देखते होंगे कि कोई साइड दूसरी साइड से एक साइड से टकरा जाता है गलती के कारण, तो उसी की आकाश में यह सब तारे दूर दूर तक फैले हुए हैं और इनकी दूरी को प्रकाश वर्ष में नापा जाता है। और प्रकाश की किरणें एक सेकंड में आप देखेंगे तीन लाख किलोमीटर दूरी पार करती हैं एक सेकंड में। और एक वर्ष में आप देखेंगे इसे, अगर हम लोग प्रकाश वर्ष की बात करें तो आप देखेंगे कि एल वाई यानी कि प्रव द्वारा चिन्हित करा जाता है और लंबाई की एक मापक इकाई है ये। और यह लगभग पंचानवे खरब यानी कि नौ दशमलव पाँच किलोमीटर की होती है। और अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ की अगर हम लोग बातें बात माने तो एक प्रकाश वर्ष वह वर्ष वह दूरी होती है जो प्रकाश अपने निर्वात में एक वर्ष में पूरा कर लेता है, तो उसे भी आप लोग याद रखिएगा। और अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी स्थापना 28 जुलाई 1919 में हुई थी और पेरिस फ्रांस में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। तो एक प्रकाश वर्ष में आप देखेंगे पंचानवे खरब किलोमीटर की दूरी पार कर लेती है और प्रकाश वर्ष की दूरी 9.5 बिलियन किलोमीटर होती है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए इसके बारे में। और सूर्य के बाद पृथ्वी में सबसे निकट का तारा प्रोक्सिमा सेंचुरी देखने को मिलेगा, जो आप देखेंगे चार एक सही दो प्रकाश वर्ष दूर है। और इसके अतिरिक्त विटिनग्यूज तारा हमारी पृथ्वी से 109 प्रकाश वर्ष और रीगल तारा 450 प्रकाश वर्ष दूर देखने को मिलेगा। एस्पिलन ओरेगी तारा सूर्य से आप देखें 270 गुना बड़ा है। कितना? 270 गुना बड़ा है। और इसके अनंत इस अनंत आकाश में तारों के चतुर्दिक चक्कर लगाने वाले ग्रह और उपग्रह भी होते हैं। और प्रत्येक तारे का अपना एक परिवार भी होता है और इसे आप लोग क्या कह देते हैं? सौर मंडल कह देते हैं, सोलर सिस्टम भी कह देते हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा इसके बारे में।
और इसमें आप देखेंगे सौरमंडल के अतिरिक्त दो दो या चार चार बा इसमें भी अधिक तारों के नक्षत्र समूह भी होते हैं और नक्षत्र समूहों के अतिरिक्त बड़े बड़े तारक पुंज भी होते हैं और इन तारक पुंजों को निहारिका यानी कि गैलेक्सी या ब्रह्मांड कहते हैं आप लोग। और अनुमान ऐसा है कि अंतरिक्ष में एक अरब ब्रह्मांड आपको देखने को मिलेंगे। अंतरिक्ष में एक अरब ब्रह्मांड आपको देखने को मिलेंगे, जो हमारी पृथ्वी और सौरमंडल ऐरावत पथ यानी कि मिल्की वे नामक आकाशगंगा निहारिका के अंतर्गत आते हैं और जिसका व्यास आप लोग अगर देखें तो एक लाख प्रकाश वर्ष है और अंतरिक्ष में निहारिकाएं द्वीपों की भांति फैली हुई हैं। जो द्वीप देखते हैं ना आप लोग, उसी तरह की बात हो रही है, ठीक है। और आकाशीय पिंड आप लोग देख लें इन्हें, निहारिका हो गया और ये अत्यधिक प्रकाशमान पिंड है और आकृति सर्पिल होती है इसकी। नाभि में अत्यधिक प्रज्वलनशील गैस होती है और नाभि के चारों ओर आप देखें गैस पिंड भुजाओं की तरह परिक्रमा करते हैं और इनकी सर्पिल भुजाओं में सेफरीचर होती है जो फैलते और सिकुड़ते रहते हैं, इसलिए स्पंदन के कारण निहारिकाओं का प्रकाश घटता और बढ़ता रहता है। ओरियन, कैनिस, विने, विनिटेसी, लाइरा और मुख्य निहारिकाएं इसमें देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं आकाशगंगा या इसे आप लोग मंदाकिनी गैलेक्सी के नाम से भी जानते हैं। यह तारों का विशाल पुंज है और अंतरिक्ष में आप देखेंगे दस हजार मिलियन आकाश गंगाएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। कितना? दस हजार। और प्रत्येक गंगा में, आकाश गंगा में एक लाख मिलियन तारे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जो आप तारे देखते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। तारों के अतिरिक्त गैस और धूल भी होती है यहाँ। और पृथ्वी सहित सौर परिवार ऐरावत पथ नामक आकाशगंगा में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अन्य मुख्य आकाशगंगाएं मार्केरियन तीन सौ अड़तालीस हो गई, बेहद मैगेलेनिक मेघ हो गई, लघु मैगेलेनिक मेघ हो गई। और इसके बाद आप देखेंगे अरसा माइनर सिस्टम हो गया, स्कलेप्टर सिस्टम, डेक्रो सिस्टम, एंड्रोमेडा परमैक पर फरमैक्स सिस्टम, मेफिल आदि अन्य आकाश गंगाएं हैं, ठीक है। इनके नाम याद रख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे अंतरिक्ष का काल्पनिक चित्र है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। निहारिका का ब्रह्मांड हो गया, गैस राशियां हो गई, ये आप लोगों को देखने को मिल रही होंगी। आकाशगंगा एक काल्पनिक अंतरिक्ष है एक तरह से, ठीक है। गैस राशियां, तो इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं इसमें। उसके बाद होती है तारामंडल की बात। किसकी? तारामंडल। तारों के समूह कुछ विशिष्ट आकृतियों में दृष्टिगोचर होते हैं और इन्हें राशियों के रूप में पौराणिक नाम दिए गए हैं। आधुनिक समय में नवासी तारामंडल ज्ञात हैं और इनमें हाइड्रा नामक तारामंडल विशालतम है, यानी कि बड़ा है। और अन्य तारामंडल में आप देखेंगे तो इसमें सेंटोरस, जेमिनी लियो, हरकुलिस, वेग्रो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्वेसर यह अत्यधिक प्रकाशमान पुंज है और जिसका ज्ञान उन्नीस सौ बासठ में प्राप्त हुआ था, जिस इसमें आकाशगंगा के समस्त तारों से भी अधिक प्रकाश ऊर्जा आप लोगों को देखने को मिलेगी। तारे, आकाशगंगा में गैस के विशाल बादलों के भीतर तारे स्थित होते हैं। अग्निपुंज होने के कारण तारों में निरंतर ऊष्मा और ऊर्जा पैदा होती है और वे टिमटिमाते रहते हैं और इन्हें आप लोग रात में देख भी पाते होंगे। जो हम लोग सूर्य भी देखते हैं ना, तो ये भी एक तारा ही है। सूर्य भगवान देखते हैं ना, ये भी एक तारा है। आकाश में कुछ तारे दो या दो से अधिक समूह में पाए जाते हैं, जिन्हें हम लोग युग्म तारा कह देते हैं, बाइनरी स्टार भी कह देते हैं। ठीक है, आकाशपिंड और विशेषताएं इनकी देख लीजिए। निहारिका, ये आप लोग देखेंगे कि प्रकाशमान सर्पिल आकृति की होती है। आकाशगंगा तारों का विशालतम पुंज। तारामंडल तारों का समूह जो विशिष्ट आकृति में दिखाता है। क्वेसर ये अत्याधुनिक प्रकाशमंज पुंज है। तारे विशाल बादलों के मध्य स्थित होते हैं। ग्रह प्रकाशहीन तारे से प्रकाश ग्रहण करते हैं। जो हम लोग ग्रह देखते हैं ना, इनके पास अपना प्रकाश नहीं होता है, ये तारे होते हैं ना, इसके कारण आप देखिए इनका प्रकाश देखने को मिलेगा, इन्हें उजेला उजाला मिलता है। अब आप देखिए पृथ्वी का अपना तो कोई प्रकाश नहीं है, लेकिन आप देखते हैं सूर्य भगवान आते हैं तो हमें दिखता है। रात में आप देखते होंगे जो तारे दिखते हैं उनसे भी हमें दिखता है। ये सब तारे का ही कमाल है। उपग्रह लघु आकाशीय पिंड ग्रह की परिक्रमा करते हैं। और आप लोगों को बता दूं कि उपग्रह हम लोग सैटेलाइट भेजते भी रहते हैं ना, ठीक है। उल्का टूटे हुए तारे ठोस आकाशीय कण रात में दिखते हैं। धूमकेतु लंबी पूंछ वाले गैसीय पदार्थ की के देन है। तीन भाग होते हैं इसमें, शीर्ष, मध्यपिंड और पूंछ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी आप लोग पढ़ लीजिए। ग्रह, ग्रह में अपना प्रकाश नहीं होता है। छोटा पिंड होने के कारण इनके केंद्र में अपेक्षित ताप व दाब न होने से इनके भीतर नाभिकीय अभिक्रिया नहीं होती है और इसलिए तारे की जगह प्रज्वलित नहीं होते हैं तारे की तरह, और तारे से प्रकाश ग्रहण करते हैं और इसकी परिक्रमा करते हैं। जैसे आप देख लीजिए पृथ्वी का अपना कोई, एक तरह से आप देखिए कि पृथ्वी का अपना कोई प्रकाश नहीं है, लेकिन ऊपर सूर्य भगवान देखते हैं या आप तारे देखते हैं, उनके कारण हमें ऊर्जा मिलती है, ऊष्मा मिलती है, ठीक है, और हम लोग कुछ देख पाते हैं। और उपग्रह की बात करें सैटेलाइट की, तो यह लघु आकाशीय पिंड है, किसी ग्रह की परिक्रमा करते हैं। जो आपके उपग्रह होते हैं ना, सैटेलाइट होते हैं ना, ये आप देखते हैं कि ग्रह की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। और ये भी प्रकाश रहित होते हैं, इनके पास भी अपना कोई प्रकाश नहीं होता है और तारे से ही ये प्रकाश ग्रहण लेते हैं, यानी कि जो तारे हैं उन्हीं से ये, ये भी प्रकाश लेते हैं, ऊर्जा लेते हैं, लाइट लेते हैं, आप लोग कह सकते हैं उदाहरण के लिए। उल्का ये टूटते हुए तारे की तरह भांति रात में दृश्य दिखाई देते हैं और वास्तव में यह ठोस आकाशीय कण होते हैं जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने पर घर्षण के कारण जलने लगते हैं और जलने पर नष्ट हो जाते हैं और परंतु कभी-कभी उल्कापात के रूप में पृथ्वी पर आकर गिरते हैं और खंडित हो जाते हैं। और इनकी रचना लोहे, निकिल, एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन, गंधक आदि भादि पदार्थों से आप लोग देखने को मिलेगी इसकी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। धूमकेतु या पुच्छल तारा, इसमें आप देखेंगे धूमकेतु या पुच्छल तारा, इसकी रचना गैसीय पदार्थों से होती है और इनकी लंबी पूंछ होती है। केपलर की मान्यता थी कि पुच्छल तारे अंतरिक्ष में बाहर से प्रवेश करते हैं, किंतु हेली ने इन्हें सौर मंडल परिवार का, सौर परिवार का एक तरह से सदस्य माना है, जो निश्चित जो निश्चित अवधि पर देखे जाते हैं। कभी सूर्य से दूरी दूर चले जाते हैं, कभी सूर्य के निकट आ जाते हैं, क्योंकि इनकी कक्षा का तल ग्रहों की कक्षा से अलग है। और इनकी रचना में आप देखिए तीन मुख्य भाग होते हैं, शीर्ष बड़ा भाग, मध्य पिंड, ठोस केतु लघु आकार का होता है, पूंछ जो सर्वाधिक लंबी आप लोगों को दिखाई देगी। अनेक धूमकेतु के नाम इनके खोजकर्ता के नाम इस तरह हैं, एंके, जैसे एंके, the वाइको वाइको Swift, Tempel one, Phobos, D Arrest, Philae, Holmes, Whipple, Galle, Comas सोलह, ठीक है। और यहाँ एक घर्षण की बात हुई है, तो आप सब जानते हैं कि रगड़ने की क्रिया को एक तरह से आप लोग घर्षण कर देते हैं, आपस में रगड़ते हैं ना, आप लोग घर्षण बल कह देते हैं तो उसी को, ठीक है। घर्षण एक बल है जो दो तलों के बीच सापेक्षिक स्पर्शी गति का विरोध करता है। तो इस तरह से आप देखेंगे पहला चैप्टर आपका कवर हो जाता है। इसमें आप लोगों ने क्या जान लिया है, ब्रह्मांड के बारे में बात कर लिए, एक सामान्य जानकारी देख लिए। अगली क्लास में हम लोग सौर मंडल के बारे में बात करेंगे और आपके कुछ सुझाव हों, सवाल हों तो आप लोग जरूर दीजिएगा, उन पर भी विचार किया जाए और इन क्लासों में कुछ सुधार हो सकता है उसके लिए आपके पास कोई टिप्स हो, कुछ जानकारी हो तो ज़रूर आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। हम सब मिलके ही चला रहे हैं ये सभी क्लासें, तो इसमें आपका भी सहयोग ज़रूरी होता है। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।